हालो बीटिफुल पीपल नमस्ते कैसे आप सब टैट लवस्ट्रिपल वन पे आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है गाइस मैं कलेक्टिव रीडिंग कर रही हूं आज और आज हम देखने की कोशिस करते हैं कि आप किसी परसन से अगर दिल कर रहे हो लव रिलेशन्शिप मे कि दिल में क्या चल रहा है स्टे पॉजिटिव यही हमारे निदिंग का टॉपिक के उनके दिल में क्या चल रहा है आपको ले कर इस रिस्दे को लेकर या फिर कुछ नहीं चल रहा बिलकुल खाली दिमाघ शैतान का घर होकर बैठे हुए है न गयज है तो देखаже लेते हैं आज चलिए, कलेक्टिव रीडिंग है, जनल रीडिंग है, कितनों से मैच होगी, नहीं होगी, मुझे नहीं पता, तो देख लेना आप, तो गैस, मने कर लिए कार्ट की सफलिंग, अब निकालते हैं, यहां से कुछ कार्ट, और साथ ही देखेंगे, जस्टिस, वाव, खूल, तो आज, मैसेज़स भी देखेंगे, गाईस, उके, उनके तरफ से कुछ, ओ माइगाड, यह चल रहा है, उनके दिल में, मेरा चुनमुनु कार्ट, मेरा फैबरेट कार्ट आ गया है, गाईस, देख लीजे, फॉर अफ पांटिकल्स, विछ जस्टिस, उके, उनके दिल में, बहुत चीज़े, दो कार्ट के जड़े, पता चल गई है, कि क्या चल रहा है, फॉर अफ काफ, देखे, फॉर की अनर्जी डबल आ गई है, यहाँ पर, ओके, एटिट्यूट, एटिट्यूट भी है, और यहाँ पर आ गया है, हैर फैंट का कार्ड, ओ माइगाड, विछ जस जहाँ घमंड है, एटिट्यूट है, वहीं पर जलसी है, बहुत सी उमीदे है, किसी-किसी बात को लेकर और यहाँ पर आया है, सिक्स ओफ सोर्ड, ओखे, दमून, ओखे, उनके दिल में बहुत से चीज़े हैं, आपको लेकर, बहुत से चीज़े हैं, ओ माइगाड, त्री सोर्ड, आफर लॉंग टाइम, बहुत दिनों बात, तीन तीगाडा, काम बीगाडा का चाहरा देखने को मिला है, और यह देखते ही, मेरा मूड आफ हो गया, सची, सची में मूड आफ हो गया, दा एम्परस, ओखे, पर कोई बात नहीं, गाइज, एक कार्ट पर रीडिंग थोड़ी होती है, रीडिंग के लिए बहुत से चीज़े होती है, गाइस मुझे दो कार्ट और चाहिए यहां पर और आया है, ब्यूटिफुल कार्ट, सवन ओफ पांटेगर्स, ठीक है, ओ मैं गोड, जहां पर दो मून आया, वहीं पर आ गया है, दसन, ओके, तो खुशिय अभी बाकी है मेरे दोस्तो, खुशियों का आना बाकी है, और यहां पर आ गया है, फिर से तिन्तिगाड़ा काम बिगाड़ा, यानि कि थर्ड़ पार्टी इन्ल्वेंस, कुईन ओफ सोर्स, तो कोई बात नहीं, हमें फरक नहीं पड़ता, गाइस, आप जितनी भी ना घु जेड़ लो, है ना, क्योंकि हम पॉजिटिव इन्सान हैं, और हम हर नेगेटिव चीज़ को भी पॉजिटिव में बदल सकते हैं, इतना पावर हम इन्सानों में होता है, मुझे तो इस बात की बहुत ज़्यादा उमीद है, कि कोई भी नेगेटिव चीज़ कभी भी जीत नहीं सकती, पॉजिटिविटी के सामने, इसलिए तो मैं कहते हूँ आप सबसे हमेशा पॉजिटिव रही है, अब हम यहां से मैसेज़ भी निकालेंगे, ठीक है, मैसेज़ भी निकालेंगे और साथ में ही करेंगे इनकी रीडिंग्स, चलिए मैंने यहां से चार-पांच कुछ निकालेंगे, मैसेज़ इसे अभी हम बाद में निकालेंगे, सिधी करेंगे, और इसे अभी हम रख देते हैं, यहां, ओके, साइन और अलिमेंट भी बता देती हैं, हाला कि सभी साइन अलिमेंट आये हैं, सबसे ज़्यादा यहां पर मुझे नजर आ रहा है, सोर्स के अनर्जी सबसे जारा नज़र आई है यानि कि एर साइन है यहां पर जर्मनी लिब्राकोरिस मितन तुलाक कुम रासी कुछ लोगों के लिए वाटर साइन है कैंसर को पर पाइसस करक रुषिक मिन रासी और साइन भी है यहां पर टॉर्स वर्गों कैप्रिकॉन कुछ लोगों के लिए यहां पर यह रीडिंग जो है मैरिट लोगों से भी डील करता हुआ मुझे यहां पर कुछ नज़र आया है है कि आप साधी सुदा हो और यहां पर रिस्ते में कुछ प्रॉलम्स चल रही है जिसके वज़े से हो सकता है कि आपको यहां पर कुछ केस में फर्स चुके हो ऐसा नज़र आ रहा है या फिर यह हो सकता है कि आप साधी सुदा हो और किसी मेरिट पोसन से डिल कर रहे हो एक्स्ट्रा फेर हो सकता है आपको और आपको यहां पर जस्टिस चाहिए यह तो रही मेरिट की बात अब ओवरॉल सभी के लिए बात करते की है ौक है इंसान जो जिन से आप डिल करंः हो और है इन्सान बहुत ज्यादा कन्फूЙसन में नहीं चलते देक्व दिखाया पूद को दिखाता ही है ने क्धों कहीं डरा हुए औरजी होता है मून का को से चलती not branch कर लिया फैसे को तो नहीं नहीं Business चलता ही प्आए दे काड होता है ट्रावलिंग का काड होता है six of swords है ना trust issues को भी दिखाता है कहीं न कहीं कि भल उसे का तूट जाना तो इन सब तमाम बातों के वज़े से इंसान दूर हुए है आप से अलग हुए है यहाँ पर नज़र आ चुका है तो commitment को ना देना अगर आप साधी सुधा भी हो तो भी इनोंने साधी सुधा होते भी आपको वह commitment नहीं दी जो एक wife को मिलनी चाहिए या एक husband को मिलनी चाहिए है ना कहीं और affair में चले गए ऐसा लग रहा है क्यूंकि affair यहाँ पिर कुछ ना कुछ third party influence तो यहाँ पर जबर जबर तरीके से निकल गई है after a long time मुझे यहाँ पर three of source देखने को मिला है में reading में है ना तो यहाँ पर commitment ना देने का वजह मुझे यहाँ पर third party influence नजर आ रहा है दो situation है guys देख लीजिए पहला situation यहाँ पर यह है कि या तो आपके person ने कहीं और दिल लगा लिया आपको धोका दिया आपको बहुत हर्ट किया आपको जोट प और किसी तिसरे इंसान के वज़े से ही इस इंसान ने आपको commitment नहीं दी ठीक है यह पहला reason है अगर आपके आप married भी हो तो आपके person किसे extra affair में चले गए आपको छोड़ दिया आपके बच्चों को छोड़ दिया है ना और बिल्कुल कहीं और चले गए ऐसा एक situation हो सकता है द आपकी माने मना कर दिया या कोई sister हो सकती है relative हो सकते है जो कि बहुत ज़रा लालची इंसान है इनके जो भी है यह कुई नव सोट के energy में जो भी है ना आपके रिस्ते में बहुत ज़रा बहुत ही strict है यह बहुत ही घमंडी इंसान है और इस इंसान ने इतना दवाब दिया ह है कि आपके पॉसर ने आपको यह डर गए आपको commitment देने से डर गए कि इनकी family नहीं मानेगी या mother नहीं मानेगी सिस्टर नहीं मानेगी तो ऐसा ऐसी चीज़े करकर आपका दिल यहां पर तोड़ा है दिल हर एक situation में आपका तोड़ा गया है तोड़ा गया है आपका होगे चाहे family issue दिखा कर तोड़ा गया है या किसी और बंदा या बंदी के साथ physical relationship बनाकर यहां पर आपका दिल तोड़ा गया है आपको छोड़ा गया है तो यहां पर यह सब चीज़े नजर आई है आपके रिस्ते के तूटने का कारण आपको commitment ना देने का कारण और चले गए व आपके offers को accept कर ले कब आपके साथ रिस्ते में दुबारा आ जाए है ना तो offers तमाम स्टिफ आपके तरफ से यहां पर दिये जा रहे है और यह इंसान है आपके person जो बिल्कुल भी आपके offers में इंट्रेस्टेट नहीं है आपके offers को नहीं ले रहे है ना बहुत जादा इस इ अगर इन्होंने आपके offers को ले लिया है ना तो यहां पर क्या है बहुत जादा जहमेला हो जाएगा थर्ट पार्टी इनका जीना हराम कर देगी इनको जीने नहीं देगी इनको बहुत जादा तकलिफे मिलने वाली है अगर यह आपके साथ रिस्ते में आ गए तो बहुत सा लोगों ने बाते बिगाड़ी है दूसरे लोगों ने आपके रिस्ते में दरार लाई है आपके portion को आपसे जुदा कर दिया आपको अलग कर दिया तो यहां पर दूसरे लोगों का influence बहुत ही जादा है guys हाला कि collective reading है मुझे नहीं मालूम कितनों के साथ यह situation हुई है पर मु चल रहा है guys यह इनसान देखिए अभी इस इनसान में जो आपके लिए जो प्यार है ना वो बरकरार ही है बरकरार है हाला कि यह third party influence में है कभी-कभी इनसान क्या होता है नादा नहीं करते हैं गलतिया करते हैं और strong step नहीं ले पाते कोई कड़ा कदम नहीं उठा पाते तो हा मेरे हाथ में कुछ नहीं रहा मेरे बस में कुछ नहीं रहा तो मैंने surrender कर दिया कि अब जो करना है कर लो मेरे life के साथ तो ऐसे energy में मुझे आपके पॉसन नजर आ रहे हैं Empress का card आपकी energy को दिखाता है कि यह इंसान जो है आपको बहुत जादा अभी भी याद करते हैं आपको miss करते हैं third party influence होने के बावजुद्पी इन्हें आपकी ही यादे आती हैं आपको बहुत जादा पसंद करते हैं आपका जो एक जगह है ना इनके life में वो कोई उचे स्थ पर है guys okay जहां से वो आपको गिरा नहीं सकते बिल्कुल आप एक ऐसे इंसान हो जिनोंने इनकी life में हो सकता है कि बहुत जादा यूना हरियाली ला दी थी इनको इनके life को happy बना दिया था इनके लिए आपने बहुत सारे sacrifices किये हैं you are like queen to them आप एक रानी की तरह हो या राजा के तरह हो इनके life में जिनोंने इनके life में आकर इनकी life में बाहर ला दी थी खुशिया ला दी थी पर किसी ना किसी reason के वज़े से इस इंसान ने आपको छोड़ने का डिशिन गया पर छोड़ने के बाद भी आप से दूर होने के बाद भी आप अभी भी इस इंसान के mind में हो वो इस इंसान के दिल में हो, आपको लेकर बहुत ज़्यादा पॉसेसिव फिल करते हैं, मैरा प्यारा कार्ड यहां पर जो आया था, आपको गुमाना नहीं चाहते हैं, अपने लाइफ से दूर होते हुए देख नहीं सकते हाला कि खुद ही आपके लाइफ से दूर चले गए हैं, ठीक है, पर अभी भी इस इंसान में अभी उम्मीद हैं, यह चाहते हैं कि आपको अपने पास ही सहच कर रखे, अपने पास ही र करते रहों आप किसी और के साथ कहीं चले जायो है ना इन्हें ये बिल्कुल भी देखना गवारा नहीं होता है आपको लेकर बहुत ज्यादा ओफ़र पॉसेशिव जेलसी इस इंसान के दिल में है इन्हें लगता है कि आप सिर्फ और इस इंसान के हो ये चल रहा है इनके दि इस इंसान के दिल में भी आपकी एनरजी बिल्कुल वैसी है कि अगर आप एक बार निकल गए तो फिर आपको कैसे पाया जा सकता है तो यह आपको गुमाने ही नहीं देना चाहते हैं कैसे देखिया कैसे पकड़कर जकड़कर हर चीज को रखा हुआ है इस इंसान ने है अपने हातों में पैरों में तो यह आपको भी इसी तरीके से अपने लाइफ से गुमाने नहीं देना चाहते हाला कि यह खुद अभी जो है आपसे दूर है पर उमीद है यहाँ पर इस इंसान की है कि आप इनके पास ही रहो आप इनके साथ ही रहो तब ही हो सकता है कि आप में से बहुत लोग पुसंद इन आउट करते होंगे देखने के लिए कि आप कहीं अभी भी इनका इंतजार कर रहे हो या नहीं है ना इन आउट करेंगे छोट सब्सक्राइब बिल्कुल भी खुश नहीं है इनके लाइफ से खो गई है चली गई है तो अब यह चाहते है इस रिलेशन्शिप में हैपिनिस लाना मुझे यहां पर बहुत ज़ादा लग रहा है कि इनसान आपकी लाइफ में फिर से वापस आना चाहते हैं उनके दिल में बहुत ज़ादा इस बात के चांस होता है ना इसकी चांस लेना चाहते अप थरट पार्ट इस सिट्वेशन से निक दीखाता है जो चीज़ें बिगड़ उसमें र्काउंसिलेशन होने को दिखाता है और अच्छे रिलेशन वित यू रिकॉंसिलेशन का काड होता है फिर से मिलना चाहते आपके पास आना चाहते जो जो अन्याई इन्होंने आपके साथ किया है गलतिया इन्होंने आपके साथ किया है यह जो है इस रिलेशनशिप में अब नयाई करना चाहते है सबसे बहतर होता है कि यह रिकॉंसिले नहीं जो है आपके favor में यहां पर आने की chances भी मुझे नजर आ रहे हैं okay comeback करना चाहते है रिस्तों को फिर से बनाता हुआ देख रहे हैं बनता हुआ देख रहे हैं कि जो रिश्था कहीं पर अटक गया था टूड गया था, रुख गया था, अब इस रिस्ते को फिर से जो है, खड़ा करना है, बनाना है, आना ग्रोथ होता हुआ देखना चाहते हैं, तो यहांपर स्टॉप तो हुआ था, तो अब यहांपर अगेन ग्रोथ का कड़ा है, यानि कि उनके दिल में चल रहा है, कि अब इ इनके दिल की बाते हैं जो मैं आपको बतारी हैं क्योंकि हमारा सवाल ही है कि उनके दिल में क्या चल रहा है तो उनके दिल में साधी को लेकर बहुत सी बाते चल रही है जो आपके साथ है आपके साथ साधी में बनना चाहते है अगर साधी सुधा है कहीं और रिलेशन्शिप म देन्द Ninth में वापस आना चाहते इससे दिखाता है अगर आप Unmarried हो तो यह दिखाता हैकि आपके साहसारे करना चाहते है love marriage को दिखाता है out of friend का card spiritual growth को दिखाता है कि मैं अब अपनें आपको बदल रहा हूं बदल रही हूं मुझमें इतनी बी गलतिया थी उन गलतियों we याना की कोई महिला है जो इस इंसान को बहुत चारा कंट्रोल-कर करके रखी हूई है महिला कही काड़ है कुई an-of-sorts होके दिखाता है कि आपकी पुसान अभी भी इस इनसान के चंगूल में है हाला कि इस चंगुल में इन्हें रहना गवारा नहीं है इन्हें पसंद नहीं है यह निकलना चाहते है इस रिलेशनशिप से और खुश होना चाहते है क्योंकि खुश यह बिल्कुल भी नहीं है थर्ड पार्टी इंफ्रेंस में बिल्कुल भी इनका मन नहीं लग रहा है, इन्होंने जबर्जस्ती इनकी बाते मानी हुई है, हैना इनका खुद का अडिशियन, आपके पुछन का अडिशियन इनके लाइफ में नहीं चलता, दूश्रों के गुलाम बने हुए हैं आपके प जा गया है, समझ रहे हैं इसकी से और के सारे में टट्टू के तरह नाच रहे हैं आपके पुछन यहां पर इसके नीचे भी आप देखें टेन आप सोर्स की आनरजी आई है, यह दिखाता है, आपके पुछन आपसे दूर होने के बात में हैं जिस तरीके से इन्होंने इस ज़्यादा जरूरी है, और जैसा कि मुझे लग रहा है सन के कार्ट से, हैना सन के कार्ट से और जस्टिस के कार्ट से मुझे यहां पर नजर आ रहा है कि यह इन्सान वापस आएंगे, जो जो बाते, जो जो ख्वाई से इस इन्सान के दिल में चल रही है, वो सब यहां पर न्याई मिलेगी और आपके पॉसन जो है आपके पास वापस आएंगे जिस तरीके से गए थे वैसे ही वो वापस आएंगे तो उनके दिल में आपके लिए बहुत से अनरजीस है देखे गाइस जहां कमिट्मेंट को लेकर डर रहे हैं आपके ओफर्स को नहीं ले रहे हैं क्य नहीं जो है मजबूर किया जा रहा है आपसे दूर रहने के लिए आपको लेकर बहुत जारा जैलेस फिल करते हैं जलते हैं आपको जब किसी और के साथ देखते हैं जस्टिस हैं आपर देते हुए नजर आ रहे हैं रिस्तों में फिर से ग्रोथ होता हुए नजर आ रहा है आप पर है ना तो तमाम यह पर positive चीजे साथी साधी का thinking भी इनके दिल में आपको लेकर चल रहा है पर रास्ते आसान नहीं है third party influence है तो आपको भी सोचना होगा कि क्या इतना आसान होगा निकलना इस रिष्टे से third party influence से निकलना क्या इतना आसान होगा guys है ना क्योंकि जब त हिम्मत दिखाने की जरूत है अगर problem इनकी तरफ से है तो इन्हें भी हिम्मत दिखाने की जरूत है और आप तो नहीं साथ मिलकर ही कोई ना कोई इस रिष्टे को एक अच्छे मुकाम तक पहुँचा सकते हो okay messages देख लेते हैं इनकी तरफ से क्या आया है pure love for you यानि कि यह कह भेजा है guys okay so बहुत सारा kisses आप सभी के लिए उनकी तरफ से okay guys तुम कितनी तुम इतनी प्यारी क्यों हो तो मैंने यहाँ पर कहा था कि आप एंपरिस के अनर्जी में हो तो यह कह रहें कि आप बहुत ही प्यारे हो आपको जो है बहुत ही पसंद करते हैं आपके पसंद इसी वजह से यह बहुत जारा जेलस भी फिल करते हैं यहाँ पर guys okay टेक केर आफ यूर हेल्थ यह कह रहेगी अपने हेल्थ का ध्यान रखा करो जी हाँ अपने हेल्थ का ध्यान रखा करो क्योंकि मैं भी जानती हूं कि आप अपने हेल्थ का ध्यान नहीं रखते खाना पिना छोड़ रखा है आपने अपने पोशन के लिए उनकी याद में है न यहाओ इतना जारा o my God इतना केर कर रहे आपको देखे कि खुश्ष रहा है नसी को सार्ड एनरजी में मत रहो है वि रहो मैं तुम्हें प्यार भेज रहा हूं कि तुम्हें इतनी प्यारी हो wow so beautiful message for you guys तो guys यही चल रहा है उनके दिल में यही सब feelings चल रही है आपके दिल में पर यह इंसान जरूर कोई ना कोई action लेंगे क्योंकि यहाँ पर justice और the sun का card आया है बहुत भी positive card आया है तो मुझे लगता है कि उनके दिल में जो चल रहा है वो उसे अब जो है हकीकत में बदलेंगे औ और आपके पास बहुत जल्दी यह इंसान वापस आ जाएंगे क्योंकि यह आपको भूल नहीं पाए है पर मुसीबत यहाँ पर बहुत है guys इस बात को भी नजर अंदाज नहीं कर सकते तो इतना कहते हैं guys reading को कर रहे हैं close आपको रखना है आपना बहुत अच्छा खयाल क्य कि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत जादा प्यार I love you all take care namaste and bye bye guys